नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। ग्रीन हंट वाले चिदंबरम, उन्नीस में ड्रीम बजट प्रस्तुत करने वाले चिदंबरम, वित्त मंत्री और गृह मंत्री रह चुके चिदंबरम और अमित शाह के छानबीन कराने वाले चिदंबरम पाँच सितंबर से न्यायिक हिरासत में थे आईएनएक्स मीडिया के इस मामले में, और उन्हीं पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय। तो पाँच सितंबर के बाद क्या-क्या घटनाएं घटी हैं और कल उनको जाके जमानत मिला है, इन सारी प्रक्रियाओं को अगर आप बता दें तो।
उससे पहले इक्कीस अगस्त में उन्होंने गिरफ्तार किया गया था।
हम्म
उस समय CBI यानी कि केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो ने उसको गिरफ्तार किया था। चिदंबरम चिदंबरम जी का उम्र चौहत्तर साल है।
हम्म हम्म
उनका जन्मदिन हिरासत में उनको उन्होंने हिरासत में थे उस समय। तो देखिए, थोड़ा बहुत मैं केस के बारे में कह देता हूँ।
हम्म
मई 2017 में CBI ने एक केस फाइल किया था। क्या? चिदंबरम जी, उनका बेटा कार्ति चिदंबरम, उसके साथ सरकारी अफसर मिलके एक विदेश से निवेश आया था आईएनएक्स मीडिया कंपनी में, जिसका उस समय का मालिक था पीटर मुखर्जी और इंद्रानी मुखर्जी। बाद में पीटर मुखर्जी और इंद्रानी मुखर्जी को गिरफ्तार किया गया था कि और उसके खिलाफ जो आरोप है कि उनका अपनी इंद्रानी का बेटी का हत्या इन्होंने किया था। तो उस समय क्या आरोप था कि ये 305 करोड़ का जो विदेश से निवेश है, इसके लिए चिदंबरम जी, पीटर मुखर्जी, इंद्रानी मुखर्जी को अपना बेटा का कंपनी है, उसमें दो कम बहुत सारे कंपनी है, उसमें दो कंपनी था, उसका नाम है, एक का नाम है चेस मैनेजमेंट सर्विसेज, दूसरे का नाम एडवांटेज स्ट्रेटेजिक कंसल्टिंग। इसमें उन्होंने बोला कि इनको मदद करो। किस तरह से मदद करो? फिर गिरफ्तार करने के बाद 60 दिन के अंदर आरोप पत्र आपको दर्ज करना बहुत जरूरी होता है कानूनी तरफ से। तो CBI ने 18 अक्टूबर को आरोप पत्र दर्ज किया और सब लोग 2000 से ज़्यादा पृष्ठ पन्ने का है आरोप, मतलब आपने मिला तो चूहा, आपने कहा था कि एक आप पहाड़ खोदेंगे, ये 305 करोड़ का जो निवेश आया है, आप कह रहे कि 2008 में चिदंबरम का बेटा कार्ति ने नौ दशमलव नौ छः नौ लाख छियानवे हजार रुपया घूस खाया।
हम्म हम्म
तो सब लोग कहा कि अरे बाप रे बाप, और लोग हंसना शुरू कर दिया। जो सरकारी ऑफिसर 300 करोड़ निवेश के लिए 10 लाख घूस लेते हैं, वो भी कैसा सरकारी ऑफिसर है। मगर सब लोग आश्चर्य हो गए क्योंकि बार बार चिदंबरम जी और उनका कांग्रेस के बड़े बड़े राजनेता कह रहे कि आप एक तरह से इस राजनीतिक कारण के लिए आप इनके खिलाफ लगे हैं, आप दुनिया को दिखाने चाहते हैं, देश को दिखाने चाहते हैं, देखो हम एक भूतपूर्व गृह मंत्री, भूतपूर्व वित्त मंत्री को हमने तिहाड़ जेल में डाल दिया। तिहाड़ जेल में तो उनको मिलने के लिए सोनिया गांधी गए थे, मनमोहन सिंह गए थे। सो जब आरोप पत्र में ये नंबर आया, ये सब लोग बोला अरे बाप रे, इतना इसके लिए आपने इतना ज़बरदस्त सजा दिया। क्योंकि देखिए चिदंबरम का जो परिवार है ये तमिलनाडु का है, अमीर परिवार है।
हम्म हम्म
लोग कहते हैं इन्होंने एक समय बैंक स्थापन किया, बीमा कंपनी स्थापन किया, शिक्षा संस्था स्थापन किया, ये लोग अमीर व्यक्ति हैं।
हम्म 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 हम्म
लोग कहते हैं कि चिदंबरम जी का खुद व्यक्तिगत संपत्ति सौ करोड़ से भी ज्यादा हो सकता है।
सौ करोड़।
और एक चीज सब लोग आश्चर्य हो गए कि सिर्फ चिदंबरम नहीं, साथ साथ बहुत सारे छह सरकारी अफसर इसका नाम भी आ गया।
हम्म हम्म
इसके सबसे उस समय ऊंचे स्तर में थे सिंधुश्री खुल्लर जी, वो additional secretary department of economic affairs ministry of finance, यानी कि वित्त मंत्रालय में अतिरिक्त सचिव थे।
हम्म
उनके साथ आपका जॉइंट सेक्रेटरी जो है संयुक्त सचिव अनूप पुजारी थे, वो विदेश विदेश वाणिज्य देखते थे।
हम्म
वही आपका वित्त मंत्रालय में रविंद्र प्रसाद और प्रदीप कुमार बग्गा थे, दोनों ने ओएसडी थे, यानी विशेष कार्य के लिए नियुक्त अधिकारी बनाया गया।
हम्म
प्रबोध सक्सेना जी जो वहाँ का निर्देशक थे एफआईपीबी में, एफआईपीबी का मतलब है विदेश विदेशी निवेशक को प्रमोट करते हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड।
हम्म
और सबसे जो आश्चर्य बात है, लोग कह रहे हैं कि ये महिला जिसके खिलाफ अपना बेटी को हत्या का आरोप है, इनको सरकारी वादा माफ कर दिया, सरकारी गवाह बन गए हो, उनके खिलाफ कुछ नहीं करेंगे।
हम्म
आज उनका पीटर मुखर्जी के साथ उनका डिवोर्स है, हो गया, फिर भी उनके खिलाफ है, बाकी सारे सरकारी ऑफिसर के खिलाफ है और कार्टिका कंपनी के खिलाफ है।
हम्म
तो एक तरह से मेरा तो लग रहा है पूरा एक राजनीतिक कारण के लिए ये ये सब हो रहा है। जिस तरह से चिदंबरम जी का घर पे इन्होंने छप्पा लगाया, दीवार से ऊपर उठ के और सारे मीडिया के सामने चिदंबरम जी कांग्रेस के दफ्तर में जाके मीडिया कॉन्फ्रेंस किया, घर वापस आया, उसका गिरफ्तार हो गया।
हम्म
ये मैं कह रहा हूँ आपका 21 अगस्त के बाद, अभी दो महीने से ज़्यादा हो गया।
लेकिन सवाल तो ये बनता है ना कि जो दूसरा पक्ष है वो तो ये कहेगा कि जब चिदंबरम को मौका दिया गया कि आप अपना पक्ष रखिए, हाई दिल्ली हाई कोर्ट ने मौका दिया और कड़ी फटकार भी लगाई कि इसमें बहुत मनी लॉन्ड्रिंग का मामला है, दस लाख रुपए हो सकता है बहुत छोटे अमाउंट है, लेकिन न्याय के लिहाज से देखा जाए तो बहुत कुछ है। एक और मामला चल रहा था जो एयरसेल मैक्सिस का मामला चल रहा है।
देखिए, वो एयरसेल मैक्सिस का केस अभी भी चल रहा है और समय बताएंगे कहाँ तक पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा।
हम्म हम्म।
ये 2007 में एक मीटिंग हुई थी वित्त मंत्रालय के दफ्तर में, नॉर्थ ब्लॉक में। वहाँ पीटर और इंद्रानी मुखर्जी के साथ जो अखबार में आए हैं पत्रकार वीर सांघवी थे।
हम्म हम्म।
क्या हुआ, क्या बात हुआ, नहीं हुआ, CBI के पास क्या है नहीं है, ये उनको मालूम है। मगर अदालत ने एक अदालत ने एक चीज साफ कह दिया कि CBI, आप जो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो है, आप आरोप लगा रहे हैं कि चिदंबरम भारत से भाग जाएंगे, हवाई जहाज लेके भाग जाएंगे।
हम्म हम्म।
आप कह रहे जो भी आप जिन लोग को आ, क्या कहते हैं आपका वो गवाह देने के लिए, एविडेंस देने के लिए आप बुलाए, उसमें आप उनको आ, उनके ऊपर आप असर पड़ेंगे, आप you will influence witnesses. एक तरह से आप कह रहे हैं जो आपके पास जो सबूत है, जो एविडेंस है, उसके ऊपर भी आप कुछ गड़बड़ कर सकते हैं।
गड़बड़ करेंगे।
मगर अदालत बोला CBI आपने तो अभी तक कुछ नहीं दिखाया कि किस तरह से ये चौहत्तर साल उम्र है चिदंबरम जी, किस तरह से आप कह रहे हैं वो भाग जाएंगे भारतवर्ष से, क्यों आप कह रहे हैं he will influence witnesses, tamper with evidence.
हम्म हम्म।
तो एक तरह से कोर्ट भी CBI का वकील को काफ़ी मैं सब सख्त एक तरह से टिप्पणी किया।
हम्म टिप्पणी की है। हम्म हम्म। तो आपके लिहाज से जो बात आपके समझ में आती है कि एक तरह का षड्यंत्र देखा जा रहा है चिदंबरम के खिलाफ, क्योंकि अप्रूवर जो एक हत्या के मामले में आरोपी हैं उनकी वो जो गवाही दे रहे हैं उसके आधार पर कहा जा रहा है कि इनके साथ कुछ परेशानियां की गई हैं या इन्होंने भ्रष्ट काम किया है, कोई एविडेंस नहीं मिल रहा है, अभी तक नहीं मिल रहा है।
अभी तक तो अब शायद है CBI के पास।
हाँ, तो अंतिम सवाल ये
हमें मैंने मैंने तो नहीं पढ़ा वो 2000 पन्ने का है वो जो आरोप पत्र, उसमें क्या क्या है नहीं है।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
उन, उनका कहना है कि जब वो ये जो विदेशी निवेश 305 करोड़ का निवेश, इनके इस इस समय कार्ति चिदंबरम का कंपनी को कुछ पैसा मिला।
हम्म हम्म। तो अंतिम सवाल ये कि क्या आगे की क्या राय है और क्या होगा, और आपको लगता है कि इस सरकार में ऐसी जो बदला लेने की भावना है वो चल पड़ी है बहुत ज़्यादा?
मैं समझता हूँ यही है। देखिए, अभी चिदंबरम जी को ज़मानत मिलेगा कि नहीं, अभी उन्होंने ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का केस में है, ये अदालत के ऊपर निर्भर करते हैं। वो दिवाली तिहाड़ जेल में रहेंगे नहीं घर पहुंच जाएंगे, ये हमें मालूम नहीं है। मगर आपने जैसा कहा, एक amit shah जी, आपने amit shah जी का नाम पहले भी किया था, एक तरह से वो चिदंबरम जब गृह मंत्री थे, बहुत कुछ उस समय गृह मंत्रालय किया जो amit shah नाखुश थे।
हम्म। हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म उस समय बहुत पर हाँ। हम्म। हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो modi जी भी अलग अलग राजनीतिक दल है, कांग्रेस है, bjp है, मगर जो भी आरोपी है, आप क्या ज़्यादा इनको सज़ा दे, दे रहे? आप सज़ा दे रहे क्यों? दिखाने के लिए आप जितने भी बड़े आदमी हो सकते, कानून सबसे बड़ा है, या इसके पीछे राजनीतिक बदला है? मैं समझता हूँ अब तो सारे हमारे देश के आम आदमी वो उनका राय होगा कि हाँ आपने तो दो महीना से ज़्यादा रख दिया इनको तिहाड़ जेल में, आप और कितने दिन रखने चाहते हैं? मगर सब कुछ अदालत के ऊपर निर्भर करते हैं।
शुक्रिया इस पर हमसे बातचीत करने के लिए। न्याय के मसले को अलग छोड़ देते हैं तो उसके बाद जो भी है उसमें केवल पर्दे के पीछे की सच्चाई दिखेगी, षड्यंत्र दिखेगा और राजनीतिक बदला भी दिखेगा, जैसा कि परंजॉय कह रहे हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick।